Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो UP B.ED POOL COUNSELLING से रिलेटेड है। इस वीडियो में आपको दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि जिन्हें प्राइवेट कॉलेज अलॉट हो गए थे वो अब आगे क्या करें जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया था। और दूसरी इन्फॉर्मेशन है आपकी रजिस्ट्रेशन आप पूल काउंसलिंग का कब तक कर सकते हैं, इस पर नई अपडेट आई है। तो आप इन दोनों को इन्फॉर्मेशन को देखने के लिए आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो सबसे इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं उन कैंडिडेट्स को देना चाहूँगी जिन्होंने फ़र्स्ट राउंड में किसी भी फेज़ में काउंसलिंग की थी, उन्हें प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ था, लेकिन उन्होंने वहाँ पर बैलेंस फ़ी पे नहीं की क्योंकि वो उस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहते थे, वो किसी और कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे या फिर वो एडमिशन ही नहीं लेना चाहते थे। तो ऐसे कैंडिडेट्स जो किसी और कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे, मैं उनसे ये कहूँगी कि आप पूल काउंसलिंग ही करें क्योंकि आप सिर्फ सेकंड राउंड के लिए ही एलिजिबल हैं। देखिए, डायरेक्ट एडमिशन की गाइडलाइंस में साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो कैंडिडेट्स जिन्हें फर्स्ट राउंड में और सेकंड राउंड में कोई कॉलेज नहीं मिला है या फिर उन्होंने काउंसलिंग ही नहीं की है, वो ही डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको तो कॉलेज मिल गया था तो आप डायरेक्ट एडमिशन की तरफ जाएंगे तो आपको वहाँ पर प्रॉब्लम आएगी। आपको हो सकता है आपको डायरेक्ट एडमिशन ना भी मिले, क्योंकि अभी जो गवर्नमेंट कॉलेजेस जिनको मिले थे वो कैंडिडेट्स अब पूल काउंसलिंग भी नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उन्होंने गवर्नमेंट में भी एडमिशन नहीं लिया और उनके पास तो गाइडलाइंस में भी कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ था कि आप पूल काउंसलिंग नहीं कर सकते। तो ऐसे कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम आ सकती है। तो जो भी प्राइवेट वाले कैंडिडेट्स हैं जिन्हें प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ था लेकिन उन्होंने एडमिशन नहीं लिया, तो आप पूल काउंसलिंग ही करें। पूल काउंसलिंग अभी भी चल रही है 19 और कल यानी कि 20, दोनों दिन का आपके पास टाइम है। हाँ, अगर आपको पूल काउंसलिंग में भी कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो फिर आप डायरेक्ट एडमिशन करा सकते हैं, तब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, लेकिन जिनको अलॉट हो गया था वो कैंडिडेट सिर्फ पूल काउंसलिंग के लिए ही एलिजिबल हैं। इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखिए क्योंकि आप डायरेक्ट एडमिशन के लिए जाएंगे तो आपका फिर यही वाला पेज, पहले वाला ही पेज ओपन होगा, आपकी वो सारी इन्फॉर्मेशन ब्लॉक कर दी जाएगी और आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा। ओके, और देखिए कॉलेजेस एडमिशन दे भी देते हैं तो वो बाद की बात है, लेकिन आपको मैं यही कहूँगी कि आप पूल काउंसलिंग ज़रूर करें। दूसरी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि जो नई अपडेट आई है अभी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है registration for pool counselling can be done till six P M on December twenty twenty. आज के दिन यानी कि नाइनटीन को आप होल डे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और चॉइस फिलिंग भी कर सकते हैं, लेकिन ट्वेंटी को आप चॉइस फिलिंग सॉरी रजिस्ट्रेशन सिर्फ शाम के छः बजे तक कर सकते हैं। इस बात को ध्यान से सुन लीजिए, ट्वेंटी को आप रजिस्ट्रेशन सिर्फ शाम के छः बजे तक ही कर सकते हैं, तो आप शाम के छः बजे से पहले पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा लें और चॉइस फिलिंग आप बीस दिसंबर को रात के बारह बजे से पहले तक कर सकते हैं। तो चॉइस फिलिंग यानी कि आप होल डे कर सकते हैं ट्वेंटी को भी, लेकिन रजिस्ट्रेशन आप सिर्फ शाम के छः बजे तक कर सकते हैं। Allotment result will be available after five P M on December twenty one. जो आपका अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा वो ट्वेंटी वन को आएगा पाँच बजे के, शाम को पाँच बजे के बाद। ओके, शाम को पाँच बजे के बाद आप देख सकेंगे कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है और ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री को आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकेंगे। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल गई है। जो मैंने पहली इन्फॉर्मेशन दी है उस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ओके, क्योंकि यूनिवर्सिटी में ऐसा बताया जा रहा है इसलिए मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.